पुस्कार दोस्तों आप सब एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल जिसका नाम है घरके नोसकी वो घरे लोग लाटी इसमें आज मैं एक वीडियो लेकर आप लोग के लिए आया हूँ जिसमें हम बताएंगी कि मुखे छाले को कैसे आप सिर्फ अपने दोस्तों मेरी और इसी तमाम वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्क्राइब जरूर करें और यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक करना ना बुले दोस्तों मुखे छाले आजकल इतनी एक आम समस्या होगी है कि मुखे छाले किसी को भी हो जाते हैं लेकिन मुखे छालो का यदि उप्चार नहीं किया गया तो केंसर का भी रूप ले लेता है दोस्तों जिन चीजों का आज मैं उप्योग कर रहा हूँ इस भी बोलते हैं, दोस्तों आप क्या करें हल्दी और सहद, चुटकी भर हल्दी और सहद को मिला कर पेस्ट बना लें, इस पेस्ट को छालो पर लगा लें, हल्दी एक प्राकृतिक रूप में एंटिसेप्टिक भी होती है, जो छालो को इंफेक्शन से बचाती है, तथा जो हमा में दो से तीन बार करें, इसमें मौझूद एंटो पोजिटिक तत्व शरीर को बीमारी से लड़ने में मदद करते हैं, तथा सूजन को भी कम करते हैं, अगला दोस्तों नारियल पानी, नारियल का पानी पीने से शरीर की गर्मी कम होती है, सबसर पहली बार जिससे क्या होत मुझ के छाले जल्दी से ठीक होने लगते हैं, साथ ही नारियल का तिल चालो पर लगाने से जल्दी ठीक हो जाते हैं, अगला दोस्तों जो बचा हुआ वह बैकिंग सोडा, तो बैकिंग सोडा को पानी में मिला कर पेस्ट बना लें, इसके मिस्रन को चालो पर लगा लें, बेकिंग सोड़ा का एसिड अलसर का नूटिलाइजर का काम करता है तता इससे भी छालों में सिग्र आराम मिलता है दोस्तों मैंने ज़्यादा टाइम नहीं लिया है और कोशिस करता हूँ कि जिस साब समयने चीजों का आपको उपयोग बताया असानी से आपको अबलबल हो जाएगी आसपास और आप इसका उपयोग करके एक उपचार बना पाएंगे लेकिन इससे पहले यदि आपने घर पे मिलने वाली चीजों से जो इलाज में बता रहा हूँ वो देखने के लिए आप इस चैनल को नीचे सब्ट्राइब का लाल बटन दबाएं यह समाज शेवा है बिल्कु फिरी है कोई चार्ज नहीं है इसका वो वीडियो अच्छे ल आपके अपने यूटूब चैनल जिसका नाम है घरेलू गुलाटी और घर के नुसका दन्यवाद लिए